एक व्यक्ति एक पद का नियम बरकरार रहेगा। राहुलकोचि,कांग्रेस अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए अधिसूचना जारी होने के बीच बृहस्पतिवार को पार्टी नेता राहुल गांधी ने कहा कि उन्हें इस वर्ष की शुरुआत में राजस्थान के उदयपुर में हुए चितंन शिविर में लिए गए एक व्यक्ति एक पद समेत सभी फैसलों का अनुसरण किए जाने की उम्मीद है। गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के दिन के पहले और दूसरे चरण के बीच आयोजित संवाददाता सम्मेलन के दौरान सवालों के जवाब में कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष का पद सिर्फ एक संगठनात्मक पद नहीं है, यह एक वैचारिक पद और एक विश्वास प्रणाली है। जब उनसे पूछा गया कि क्या वह उदयपुर चिंतन शिविर में एक व्यक्ति एक पद के फैसले के साथ खड़े रहेंगे तो गांधी ने कहा, हमने उदयपुर में जो फैसला किया था, हम पीएफआई के कार्यालयों और अन्य परिसरों पर देशव्यापी छापेमारी पर गांधी ने कहा, हर तरह की सांप्रदायिकता का मुकाबला किया जाना चाहिए, चाहे वह कहीं से भी हो, उसे लेकर कतई बर्दाश्त न करने जीरो टॉलरेंस की नीति होनी चाहिए। इस बीच राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत केरल पहुंचे। अधिसूचना जारी होने से एक दिन पहले बुधवार को गहलोत और पार्टी के वरिष्ठ नेता शशि थरूर के चुनावी समर में उतरने का स्पष्ट संकेत देने के बाद यह संभावना प्रबल हो गई है कि 22 साल बाद देश की सबसे पुरानी पार्टी का प्रमुख चुनाव के जरिए चुना जाएगा। गहलोत ने कहा था कि वह पार्टी का फैसला मानेंगे, लेकिन उससे पहले राहुल गांधी को अध्यक्ष बनने के लिए मनाने का एक आखिरी प्रयास होगा। उम्मीद करते हैं कि वह प्रतिबद्धता बरकरार रखी जाएगी। वायनाड लोकसभा सीट से सांसद गांधी ने कहा कि जो कोई भी कांग्रेस अध्यक्ष बनता है, उन्हें याद रखना चाहिए कि वह विचारों के एक समूह, विश्वास की एक व्यवस्था और भारत के एक दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व करते हैं। ऐतिहासिक पद लेने जा रहे हैं। एक दृष्टिकोण को परिभाषित करता है और परिभाषित करता भी रहा है। उद्धरण चिन्ह उद्धरण। पार्टी के अध्यक्ष पद के लिए चुनाव में खड़े होने वाले उम्मीदवारों को सलाह देते हुए उन्होंने कहा, आप ऐसा पद जो भारत के एक विशेष पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया।